Captain Amarinder Singh excise and taxation के मंत्री भी हैं और वो Home department के मिनिस्टर इंचार्ज भी हैं। अब जब दोनों डिपार्टमेंट और ख़ुद चीफ मिनिस्टर हैं, जब चीफ मिनिस्टर के पास डिपार्टमेंट हो excise, पुलिस भी उनके पास है और सभी लोगों की जो उंगलियां हैं वो जा रही हैं excise and taxation department के अफसरों पर और पुलिस ऑफिशियल्स पर कि ये जो भी दो नंबर का धंधा होता है, ये तीनों कैटेगरीज में ये सारे के सारे में पॉलिटिशियंस इन्वॉल्व भी हैं, इसमें पुलिस इन्वॉल्व भी है और इसमें एक्साइज के डिपार्टमेंट के लोग इन्वॉल्व हैं। डिविजनल कमिश्नर इन्होंने एक जलंधर का लगा दिया। हमारा एक, एक सवाल है सीधा कैप्टन अमरिंदर सिंह के, जब चीफ मिनिस्टर का खुद का प्रोब चल रहा हो, खुद का मतलब है जब उनके डिपार्टमेंट का प्रोब चल रहा है, एक डिविजनल कमिश्नर जो है उसकी ताकत है, अगर कोई गुनाहगार वो ढूंढ ले, अनर्थ कर ले, क्या वो उंगली अगर चीफ मिनिस्टर के ऑफिस तक पहुंच रही हो या चीफ मिनिस्टर तक पहुंच रही हो, क्या डिविजनल कमिश्नर इतनी जान रखता है? इसीलिए शमशेर सिंह दुल्लो और मैं, हम दोनों जो राज्यसभा के मेंबर्स हैं कांग्रेस के, और हम दोनों फॉर्मर प्रेसिडेंट्स हैं, हमने ये चीज़ सोची कि अगर Punjab के साथ justice करनी, अगर Punjab के लोगों के साथ justice करनी, और जो 121 लोग अब जहरीली शराब पीकर जो मारे गए हैं, अगर उनके घरों को justice दिलवानी हो, उनके घर के मेंबर्स को, एक ही रास्ता है कि सेंटर की एजेंसी आए, CBI आए, ED आए, वो investigation करे। अगर हाई कोर्ट के जज, कोई सिटिंग जज उसकी देखरेख कर सकते हो तो उससे भी बेटर है। मैं ये पूछना चाहता हूँ, इसमें Punjab गवर्नमेंट को क्या प्रॉब्लम क्या है? अगर कैप्टन अमरिंदर सिंह को नज़र आता हो कि हमने सही मायने में वो दोषी ढूंढने हैं जो उन्होंने चूना लगाया है, तो इनको तो खुद welcome करना चाहिए।